Hello everyone and once again welcome to WsCube Tech, myself Umar Dastgir. Guys, इस पर्टिकुलर video में हम लोग बात करने वाले हैं Google Search Console से रिलेटेड कुछ मिस्टेक्स की या कुछ ऐसी चीजों की जिन्हें जिनका हमें ध्यान रखना है Google Search Console पे काम करते वक्त। तो चलिए गाइस शुरू करते हैं और जो सबसे पहला पॉइंट मैंने यहाँ पर लिखा हुआ है वो है start analysing report according to the search type. बहुत सारे लोगों का क्या रहता है कि वो रिपोर्ट्स तो देखते हैं, यानी कि वो Google Search Console में जाते हैं और एनालिसिस करना स्टार्ट करते हैं, बट वो सर्च टाइप पे बहुत ज्यादा फोकस नहीं करते। यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलता है कि आप जो है एनालिसिस कर सकते हैं अलग-अलग सर्च टाइप के अकॉर्डिंग, आप Web के अकॉर्डिंग एनालिसिस कर सकते हैं, आप एनालिसिस कर सकते हैं इमेज के अकॉर्डिंग और आप एनालिसिस कर सकते हैं वीडियो के अकॉर्डिंग। तो भले आपका जो मेन फोकस है वो Web के ऊपर हो, बट आप कोशिश करें कि आप दूसरे जो फिल्टर्स हैं, सर्च टाइप्स हैं, उनको भी यूज करें और यहाँ से भी कुछ इंपॉर्टेंट इंसाइट्स आपको मिलेंगी कि आपकी जो वेबसाइट है वो किस तरीके से परफॉर्म कर रही है सर्च में इमेजेस और वीडियो के पॉइंट ऑफ व्यू से। नेक्स्ट चीज की अगर हम बात करें, that is make sure that Google bot can crawl your JS, CSS and image files by using the URL inspection tool. So आपको देखना है जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज होती है Google Search Console की कि वो इंश्योर करे कि हमारी वेबसाइट जो है प्रॉपर क्रॉल हुई है या हमारी वेबसाइट जो है प्रॉपर इंडेक्स हुई है या नहीं। तो ये एक दूसरी चीज जिसे हमें ध्यान में रखना है। केवल इंटीग्रेशन काम नहीं करता है। बहुत सारे बिगिनर्स ये गलती कर जाते हैं कि उनको लगता है कि Google Search Console हमने जो है वो इंटीग्रेट कर दिया, बस उसके बाद भी बहुत सारी चीजें होती हैं जिनको आपको करना होता है। The third thing is if you work in team settings provide user access. इसकी थोड़ी सी आप हैबिट डालो और ये किसी भी टूल के लिए आपके लिए अच्छा रहेगा कि अगर आप टीम सेटिंग्स में काम करते हैं तो आप कोशिश करें कि आप यूजर एक्सेस दें, आप मास्टर आईडी पासवर्ड किसी को मत दें, ठीक है। अगर आप एम्प्लॉयज के साथ काम करते हैं अपने, या आप टीम सेटिंग्स में बेसिकली काम करते हैं, एक ही प्रोजेक्ट के ऊपर तीन चार लोग काम कर रहे हैं, तो इन that case ऐसा मत करें कि आप एक ही जो यूजर नेम है या एक ही आईडी पासवर्ड जो है वो आप सभी लोगों को डिस्ट्रीब्यूट कर रहे हैं। कोशिश करें कि आप एक्सेस प्रोवाइड करें ताकि आपको पता चल सके कि किसके पास कितना कंट्रोल है और क्या चेंजेस कर रहा है। Then identify what important matrices are there for you. ये भी सारी चीजों में होता है कि जैसे कि सर्च कंसोल हमें बहुत सारी मैट्रिसेस देता है, बहुत सारी हमें मैट्रिसेस देता है जिनकी हम एनालिसिस करके बहुत सारे जो है रिकमेंडेशन सजेशंस निकाल सकते हैं। बट ऐसा नहीं होता है हमेशा, आप लोग जब बहुत ज्यादा मैट्रिसेस होती हैं तो कंफ्यूज हो जाते हैं। तो यहाँ से आपको आइडेंटिफाई करना है कि आपके लिए कौन से इंपॉर्टेंट केपीआईज हैं जिनको आप लोग फॉलो करना स्टार्ट करोगे। तो आपको ये ध्यान रखना है कि आपके लिए कौन से इंपॉर्टेंट केपीआईज हैं। Submit every new URL for inspection. अब देखो ऐसा क्या करना है आपको कि जैसे आपने अपनी प्रॉपर्टी Google Search Console में सबमिट कर दी और उसके बाद आप अपना कोई ब्लॉग लिखते हैं, तो there are chances कि ये वाला जो यूआरएल है, नए ब्लॉग वाला जो यूआरएल है, इसको इंडेक्स कराने में टाइम लग जाए। तो आप कोशिश करो कि इस यूआरएल को भी आप यहाँ पर इंडेक्स कराओ। जो भी आपका नया यूआरएल बन रहा है, जो भी आपका नया पेज बन रहा है, ब्लॉग पोस्ट जो भी आप लिख रहे हो, उसका नया यूआरएल बनेगा तो उसको भी आप पैरेलली इंडेक्स कराते चलें। Then don't ever follow the Google Search Console data blindly. अब यहाँ पर ये जो मैंने पॉइंट लिखा है कि Google Search Console की डेटा को आपको ब्लाइंडली नहीं फॉलो करना है, इसका मैं अगर आपको एग्जांपल बताऊं तो आप देखते होंगे कि Google Search Console में आपको एक एवरेज पोजीशन की एवरेज पोजीशन की आपको एक रिपोर्ट दिखती है, एक डेटा दिखती है हमको एवरेज पोजीशन की। अभी जो एवरेज पोजीशन काउंट होती है गाइस, ये काउंट होती है बेसिकली 1000 रिजल्ट्स के ऊपर, ये काउंट होती है 1000 रिजल्ट्स के ऊपर। तो फॉर एग्जांपल किसी एक नए कीवर्ड के ऊपर, किसी एक नए कीवर्ड के ऊपर आपका कोई पेज, आपका कोई पेज थ्री हंड्रेड पोजीशन पे रैंक कर रहा है। इस बात को थोड़ा ध्यान समझिएगा कि Google Search Console में एक मेट्रिक होती है एवरेज पोजीशन की, ठीक है। एवरेज पोजीशन हम देख सकते हैं कि किसी कीवर्ड के ऊपर जो हमारा पेज है वो एवरेज कहां पर रैंक कर रहा है, या किसी हमारी वेबसाइट एवरेज की एवरेज पोजीशन क्या है, कहां पर एवरेज पोजीशन है। तो अगर हम इस बात को इस तरीके से समझे कि एवरेज पोजीशन, पहली बात तो ये कि एवरेज पोजीशन जो कैलकुलेट होती है वो थाउजेंड्स रिजल्ट से कैलकुलेट, थाउजेंड पोजीशंस तक के जो एवरेज आता है उसके हिसाब से कैलकुलेट होती है। तो फॉर एग्जांपल अगर आप किसी एक नए कीवर्ड के ऊपर आपने रैंक करना शुरू कर दिया और वो कीवर्ड जब नए कीवर्ड के ऊपर आप रैंक करोगे तो जरूरी थोड़ी नहीं कि वो फर्स्ट पे आ जाएगा आपके पेज पे या सेकंड पे आ जाएगा। हो सकता है आपने नए कीवर्ड के ऊपर रैंक करना शुरू किया और वो बहुत पीछे आ रहा है, ठीक है, वो जो रैंकिंग है बहुत पीछे आ रही है, मैंने मान के रखा है कि 300 पोजीशन पे आ रही है। तो बहुत सारे कीवर्ड जो हैं उनकी अगर आपकी रैंकिंग जो पोजीशन है वो अच्छी पोजीशन है और एक जो आपका कीवर्ड है वो क्योंकि वो नया कीवर्ड है एकदम से उसके ऊपर रैंकिंग आनी स्टार्ट हुई, वो बहुत ही डाउन है, वो रैंकिंग बहुत डाउन है। तो जब आप एवरेज लेने जाओगे तो आपका एवरेज खराब हो जाएगा। जैसे मैं एक एग्जांपल बताऊं, जैसे अगर आप देख रहे हो एक बार आपकी जो है रैंकिंग आ रही है फॉर एग्जांपल 10, ठीक है, ये कीवर्ड के ऊपर आपकी रैंकिंग आ रही है। देखो किस तरीके से डेटा थोड़ी सी प्रॉब्लम क्रिएट कर जाती है। कीवर्ड में हमारी रैंकिंग आ रही है 10 और यहीं पर जो नया कीवर्ड है उसके ऊपर हमारी रैंकिंग आ रही है 200, 200 मान लेते हैं। तो अगर हम इसका एवरेज निकालेंगे तो ये एवरेज कितना आ जाएगा, ये एवरेज आ जाएगा 105 एवरेज पोजीशन, इसको मान लेते हैं एवरेज पोजीशन। तो एवरेज पोजीशन अगर आप देखो तो एवरेज पोजीशन आ गई 105। बट क्या हमारी वेबसाइट की एवरेज पोजीशन 105 है? नहीं, बहुत एक कीवर्ड के ऊपर तो हम 10th position पे रैंक कर रहे हैं, लेकिन एक दूसरे कीवर्ड के ऊपर हम 200 पोजीशन पे रैंक कर रहे हैं, जिसकी वजह से हमारी एवरेज पोजीशन खराब हो गई। बट हो सकता है ये कीवर्ड हमारे लिए उतना इंपॉर्टेंट भी ना हो। तो इंपॉर्टेंट बात यह है कि ये जो हमारी डेटा वाला पॉइंट यहाँ पर लिखा है कि हर वक्त हर, हर समय आपको डेटा को ब्लाइंडली फॉलो नहीं करना है, कुछ चीजों का भी आपको ध्यान रखना है। ये जो प्रॉब्लम्स होती है, रियल टाइम प्रॉब्लम्स होती है, इनको भी कंसिडरेशन में रखना है, इनको भी सोच के चलना है कि ऐसी भी चीजें हो सकती हैं। गाइस इस पर्टिकुलर वीडियो में इतना ही, मिलता है नेक्स्ट वीडियो में। Till then good bye.